टिकेट ना मिलने से नाराज युवा कॉंग्रस के पदादिकारियों वा कारेकरताओं ने पार्टी के खिलाफ अब मोर्चा खोल दिया है गुरुवार को जहां टिकेट चैन समीती के अध्यक्ष विजय लक्ष मिसाधों के होटल के बाहर धरना दिया गया था तो वहीं अब युवा कॉंग्रस आरपार के मूड में है युवा कॉंग्रस ने इन दौर में पार्शत चुनाफ के लिए पार्टी सबने कारेकरताओं के लिए पचास प्रतीशत टिकेट की मांग की थी पार्टी ने पहले दस टिकेट देने का आश्वासन दिया था बाद में पांच किया फिर तीन कर दिया लेकिन अब तक फाइनल हुए सूजी में युवा कॉंग्रस के पदादिकारियों वकारेकरताओं का नाम नहीं है इससे आक्रोशित पदादिकारियों ने गुरुवार को टिकेट चैन समीती के अध्यक्ष विजय लक्षमी साधो जिस होटल में ठहरी हैं उसके बाहर धरना दे दिया था पदादिकारी के अनिस्वार क्या युवा कॉंग्रस के पदादिकारी वकारेकरता सिर्फ जंडे बैनर उठाने वो आंदोलन में भीड़ बढ़ाने के लिए हैं हम लोगों की मांग है कि यूद कांग्रस को 50% टिकेट दिया जा है यूद कांग्रेश हमेशा आंदोलन करने के लिए एंवा भारती चंता पाटी के जो भरष्ट्यagen Grant के खिराप बढ़ चड़ के दो हमारी यह मांग है कि यूद कांग्रेश सिर्फ आंदोलन के लिए ही बनी हैं विसर्फ जंडा वेनर उठाने के लिए लिए है, हमारी एमांग है कि यूत कांग्रेस को जदा से ज्यादा मोका देना चाहिए और चाहिए वह उत्सरों के पतादिकारी नहीं देंगे तो हम हमारे पतादिकारी पार्टी ने शुक्रवार दोपहर तक सूची जारी नहीं की थी, लेकिन युवक कॉंग्रस की और से बड़ी संख्या में नामंकन दाखिल किये गए Bureau Report, MP News